हमने आपसे बोला था कि हम जो है सात बजे सेकेंड ईयर के लिए लाइव आएँगे तो आ चुके हैं। जो स्टूडेंट अभी तक हमसे नहीं जुड़े हैं तो वो स्टूडेंट जल्दी से जल्दी जुड़ने की कोशिश करें, क्योंकि हमने अब आपका शुरू करना है लीलाधर जागुड़ी, जो कि पेड़ की आज़ादी इनकी कविता है आपके सिलेबस में, और इस कविता की काफ़ी क्वेरीज भी आ रही थी। बीए सेकेंड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो फर्स्ट यूनिट है सेकंड पेपर की, उसकी भी काफ़ी क्वेरी आ रही है। तो जो स्टूडेंट्स नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से हमसे जुड़ जाइए, क्योंकि फिर हम शुरू करने वाले हैं। तो अभी फ़िलहाल आपको हम ये बता देते हैं कि जो आपकी फर्स्ट यूनिट को लेकर क्वेरी आ रही है तो उसमें जो आपका आधुनिक हिंदी कविता की शुरुआत कैसे हुई, उसके बारे में आपको अगर क्वेश्चंस बनेंगे तो किस तरह के क्वेश्चंस बनेंगे उसके बारे में थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं। तो इसमें भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग, प्रगतिवादी युग, प्रयोगवाद और नई कविता, ये पाँच युग में से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। किस तरह के क्वेश्चंस बनेंगे, ये क्वेश्चंस मैंने आपको क्वेश्चन बैंक अपलोड किया था, तो अगर आपने वो नहीं देखा है बीए सेकेंड ईयर के स्टूडेंट ने तो उसको देख लीजिए, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन बैंक नहीं देखेंगे, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर नहीं देखेंगे, तो आपको बिल्कुल कुछ नहीं पता चलेगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके बनेंगे फर्स्ट यूनिट में से। और मैं कई बार बता चुकी हूँ कि इन पाँचों युग में से कहीं से भी आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। कैसे? जिसके नाम पर युग है वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और जैसे भारतेंदु युग को ही हम ले लेते हैं कि भारतेंदु युग ने आधुनिक काल में क्या योगदान दिया, इस तरह का क्वेश्चन बनेगा। फिर इस तरह का बनेगा कि एक मैं बता देती हूँ, उसके बाद आपको पता चलता जाएगा कि किस तरह के पांचों के ऊपर क्वेश्चंस बनेंगे। अब भारतेंदु युग में भारतेंदु जी का क्या योगदान है आधुनिक युग में। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि जो भारतेंदु युग की विशेषताएं हैं वह क्या हैं। फिर तीसरा आपका दूसरा फिर इसमें क्वेश्चंस आपका बन सकता है कि इस युग की क्या विशेषताएं रही हैं। ठीक है, चलिए अब आगे देख चलते हैं। ऐसे ही छायावादी युग में आपकी विशेषताओं के बारे में पूछा जा सकता है, प्रगतिवादी युग की क्या विशेषता रही है, प्रयोगवाद की क्या विशेषता रही है, और इनका उद्भव और विकास किस तरह से हुआ है, इसके बारे में भी आपसे क्वेश्चंस बन सकता है। तो अभी तो ये हमने डिस्कस किया आपसे कि किस तरह के आपके क्वेश्चन फर्स्ट यूनिट से बनेंगे। अब क्वेश्चंस जो क्वेश्चन का जो पैटर्न है पूछने का, वो आप प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर देखिए प्लेलिस्ट में जाकर, और जो मैंने आपको क्वेश्चन बैंक अपलोड किया है उसको देख लीजिए। रही बात नोट्स की, तो कल या परसों तक इसकी जो फर्स्ट यूनिट है उसके नोट्स भी मैं आपको अपलोड कर दूंगी, विशेषताएं क्या हैं ये सब मैं आपको अपलोड कर दूंगी, तो समझा भी दूंगी थोड़ा सा वहाँ पर। अब चलते हैं आपके लीलाधर जगूड़ी। लीलाधर जगूड़ी के पहले आप जान लीजिए कि लीलाधर जगूड़ी का जन्म कब हुआ है, कौन-कौन सी उन्होंने रचनाएं लिखी हैं, क्या लिखा है क्या नहीं, ये सब चीज़ें जब आप जान लोगे उसके बाद आप पेड़ की आज़ादी का सारांश देखना और फिर पूरी कविता जो मैं लेकर आई हूँ उसको अच्छे से पढ़ना। स्टूडेंट्स कहते हैं कि मैडम जो कविता है उसकी व्याख्या कराइए, तो कविता की व्याख्या तो करने की ज़रूरत है ही नहीं, उसका थोड़ा एक पैटर्न होता है करने का। मैंने आपको कहा था कविता पढ़िए सिर्फ, उसमें जो कविता आप पढ़ोगे तो आप खुद से उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो पहले तो हम इनका जीवन परिचय देख लेते हैं, उसके बाद आपका जो है पेड़ की आज़ादी के बारे में आपको बताते हैं। लीलाधर जगूड़ी का जो जन्म है वो जुलाई 1944 है, और थोड़ा पेन का आपका यूज कर लेते हैं इसमें। नई कविता के क्रांतिकारी और सशक्त कवि ये रहे हैं। नई कविता जो कि मैंने भी आपको बताया था, आधुनिक कविता में नई कविता है। कौन सा युग है ये? पांचवें नंबर पर आएगा आपका ये। पहला क्या है? भारतेंदु, उसके बाद द्विवेदी युग है, फिर छायावादी, फिर प्रगतिवाद, फिर प्रयोगवाद, फिर नई कविता। तो ये जो कवि हैं नई कविता से हैं, आधुनिक युग के। इसके बाद इनका जो जन्म हुआ 1944 टिहरी जनपद के धंगड़ गांव में एक सामान्य कृषक परिवार में ये पैदा हुए थे। और अभी आप अपने जो है कमेंट्स मुझे सेंड करिए, साथ ही साथ आपकी कोई भी क्वेरी है तो मैं यहीं के यहीं आपको रिप्लाई करूँगी। इस वाले टॉपिक को लेकर आप मुझे साथ के साथ अभी कमेंट करिए, बिल्कुल जस्ट अभी के अभी कमेंट करिए कि मैडम इस टॉपिक में यहाँ पर ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है और हमें और क्या चीज़ इसमें पूछनी है, वो सब चीज़ आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। और किसी टॉपिक को और किसी सब्जेक्ट के आपको कंटेंट चाहिए तो यहाँ आप ज़रूर बताइए। चलिए चलते हैं आगे आपके। इनका जीवन भी संघर्ष स्वभाव में व्यतीत रहा और अपने पैतृक कृषि व्यवसाय को अलविदा कहकर यानी कि उसको छोड़ दिया और अपनी निर्धनता की मुक्ति के लिए बाहर निकले हैं और सेना में भर्ती हुए। वहाँ पर कवि के विद्रोही तथा क्रांतिकारी संस्कार बाहर आने के लिए छटपटाने लगे और उन्होंने वहाँ से सेना की नौकरी भी छोड़ दी और ये साहित्य सर्जन की रचना, साहित्य साहित्य में अपनी रचना कर्म की तरफ इन्होंने अपना आप को मोड़ दिया। जगूड़ी जी की जो कविताएं हैं भारतीय स्वतंत्रता के बाद लिखी गई कविताओं में आती हैं, क्योंकि जो नई कविता की शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? स्वतंत्रता के बाद ही हुई थी। भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग, ये सब स्वतंत्रता से पहले के युग रहे हैं। अब आगे देखते हैं, अब ये जीवन परिचय तो आप देख ही लोगे, ठीक है। चलिए अब हम आपको बताते हैं थोड़ा सा पेड़ की आज़ादी के बारे में कि पेड़ की आज़ादी में इन्होंने क्या लिखा है, थोड़ा सा और देख लेते हैं इनके बारे में। तो जगुड़ी ने सर्वप्रथम साहित्य के क्षेत्र में पदार्पण करते हुए उत्तरकाशी के शंखमुखी शिखरों पर से नई कविता का उद्घोष किया था, यानी कि शुरुआत की थी। इसके बाद निरंतर ये आगे बढ़ते रहे। जगुड़ी जी ने अब तक दस काव्य संग्रह, एक गद्य रचना प्रकाशित हो चुकी है। इनके दस काव्य संग्रह आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दस के दस इनके काव्य संग्रह हम लेकर आए हैं। देख लीजिए ग्यारह, पहला है शंखमुखी शिखरों पर 1964 नाटक जारी है। इसका आपका जो एमसीक्यू क्वेश्चंस आते हैं, आपका यहाँ पर ये क्वेश्चंस पूछा जा सकता है इसके बारे में। ये जो नाटक जारी है, इनकी जो रचनाएँ हैं, जो एमसीक्यू आपके दस क्वेश्चंस बनेंगे उसके बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ कि इनकी कौन सी रचना आपसे पूछी जा सकती है एमसीक्यू में। एक तो ये नाटक जारी है, इसके बारे में आपसे पूछ सकते हैं, और बची हुई पृथ्वी के बारे में पूछ सकते हैं। ठीक है, जो लाइव हैं मेरे साथ स्टूडेंट, अपनी क्वेरी सेंड करते रहिए, कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। और सबको गुड इवनिंग, जो स्टूडेंट मेरे साथ जुड़ चुके हैं तो गुड इवनिंग तो एटलीस्ट आप मुझे भेज ही सकते हैं स्टूडेंट्स। चार स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अभी तक किसी ने मुझे गुड इवनिंग नहीं बोला है। क्लास में है तो जब आप क्लास में होते हैं तो गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग तो बनता है एक टीचर के लिए। चलिए, और कुछ नहीं आपको पूछना तो गुड इवनिंग तो सेंड कर ही दीजिए। चलिए आगे देखते हैं। आकाश, अनुभव के आकाश में चांद पर कवि जगुड़ी की साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको मिला है। वे इस अर्थ में विशिष्ट हैं कि पर्वतीय साहित्यकार हैं। और 2004 में यानी कि 26 जनवरी 2004 को साहित्य सर्जन के क्षेत्र में इन्हें पद्मश्री से भी विभूषित किया गया था। इनको पद्मश्री पुरस्कार भी मिला था। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि इनको पद्मश्री पुरस्कार कब मिला था और कौन सी रचना के लिए मिला था। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आप चलते हैं आपकी पेड़ की आज़ादी की तरफ। चार स्टूडेंट जुड़े हुए हैं तो आप अपनी कमेंट बॉक्स में क्वेरी सेंड कर दीजिए मुझे, क्या आपकी क्वेरी है। अब आते हैं पेड़ की आज़ादी में क्या है, क्या इन्होंने बताया है। पेड़ की आज़ादी नामक कविता महाकाव्य के बिना नामक काव्य संग्रह में संकलित है। जो महाकाव्य के बिना इनका काव्य संग्रह है उसके अंदर यानी कि उसमें ये पेड़ की आज़ादी कविता आपकी संकलित है। ये चीज़ आप याद रखना, आपसे क्वेश्चंस एमसीक्यू में बन सकता है कि पेड़ की आज़ादी कौन से काव्य संग्रह में है, या फिर आपसे क्वेश्चन इस तरह से उल्टा पूछा जा सकता है कि महाकाव्य के बिना काव्य संग्रह में कौन सी कविता है लीलाधर जागुड़ी की। इस तरह से क्वेश्चन दोनों तरफ से आपसे पूछा जा सकता है। जो विकासशील समाज में मिश्रित अर्थव्यवस्था को समर्थन को लक्ष्य करके लिखी गई कई नई कविता है।
मिश्रित अर्थव्यवस्था आप समझते होंगे, जो बच्चे इको के हैं उन्होंने पढ़ा होगा। मिश्रित जो हमारा जो विकासशील क्या होता है, जब आज कोई देश जो है विकसित देश होता है, कोई देश विकासशील देश होता है, तो जब आप विकास करते हैं तो क्या होती हैं, बहुत सी चीज़ें अच्छी होती हैं और बहुत सी चीज़ों का विनाश भी होता है। तो इसी तरह से इन्होंने क्या पेड़ की आज़ादी, जब पेड़ काटे जाते हैं तो वो किस लिए काटे जाते हैं, सभी को पता है कितना यूज होता है लकड़ियों का, लेकिन उस विकास के साथ साथ क्या होता है, एक हम विनाश की तरफ भी जाते हैं। तो उन्होंने इस मिश्रित व्यवस्था को समर्थन को लक्ष्य करके लिखी इनकी कविता है। यह कविता परिवेश, परिवेश जानते हैं आप, वातावरण, सामाजिक यथार्थ जो सामाजिक सत्य है, आर्थिक नियोजन, कवि का जो सौंदर्य चेतना समन्वित रूप लेकर इसमें प्रकाशित हुई है या दिखाई दी है, जिसमें कविता की सुंदरता और दोनों ही इसमें आपको देखने को मिलेंगे। अब आते हैं आपकी जो दूसरी कविता है, कवि की अंतर्देशीय नामक कविता भी बची हुई पृथ्वी नामक काव्य संग्रह में संकलित है। अब देखिए, मैंने इसके बारे में नहीं बताया था, और जो स्टूडेंट्स मेरे साथ लाइव जुड़े हुए हैं तो उनको अंतर्देशीय के बारे में भी पता चल जाएगा। और अब ये जो लाइव वीडियो हैं इनको अपलोड नहीं करूँगी, जो स्टूडेंट्स जुड़ेंगे मेरे साथ वो ही इसका बेनिफिट्स उठा पाएंगे, ठीक है, तो वही उसका बेनिफिट्स उठा पाएंगे, इनको मैं अपलोड नहीं करूँगी, जो लाइव हैं वही इसको देख पाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। इनको सिर्फ एक दिन पहले सब वीडियो को अपलोड करूँगी, जिसे आप एक दिन पहले देख पाएंगे, और जो लाइव होंगे वो कुछ दिन पहले ही देख लेंगे इनको। चलिए आगे देखते हैं आपकी इसमें क्या बताया उन्होंने। जो अंतर्देशीय नामक कविता है बची हुई पृथ्वी नामक काव्य संग्रह में है, जिसमें जिसे वर्ष 1975 से लेकर 1977 के दौरान लगाई गई इमरजेंसी, आपको मालूम है जब आपातकालीन लगता है तो उसके विरुद्ध विद्रोह के स्वर फूटे थे, तो आप ये चीज़ इतिहास में भी पढ़ सकते हो। तो विद्रोह के जो स्वर फूटे थे उसके बारे में यहाँ पर अंतर्देशीय में जिक्र किया गया है। जब पूरी कविता पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा सा बस अंदाज़ा होना चाहिए कि कहाँ से प्रश्न बनेगा। तो जो कविता का जो आपका प्रश्न बनेगा वो यहाँ से इस तरह से बन सकता है कि थोड़ा सा इसको हम चेंज करना पड़ेगा हमें।
देखिए तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह के आपके अंतर्देश में, जैसे यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि ये जो है इन्होंने इसमें बताया है कि पिछहत्तर से लेकर सतहत्तर तक जो आपातकालीन लगा था उसके बारे में इन्होंने इसमें लिखा है। और जब आप पंक्तियाँ पढ़नी शुरू करते हो तो जब आपको पता है कि ये किस बेस को लेकर कविता लिखी गई है तो आप उसको जो व्याख्या है खुद से भी कर सकते हैं। चलिए कविताएँ आपको दिखा देते हैं किस तरह की कविताएँ हैं इनकी। चलिए चेक कर लेते हैं पेड़ की आज़ादी। अब जैसे यही इतना सा पैराग्राफ हम लेते हैं, इसको आपको समझाते हैं। उस दिन पेड़ की स्वतंत्रता दी जानी थी, उसे पूछा गया, तुम पत्ते चाहते हो या फूल या सीधे फल, तना चाहते हो या टहनियाँ, सिर्फ जड़ें या तुम केवल ज़मीन चाहते हो? पेड़ ने कहा कि पत्ते ना हो तो क्या होगा? ठीक है, पेड़ ने कहा पत्ते ना हो, पेड़ ने कहा पत्ते ना हो तो बोझ कुछ कम हो, फल फूल ना हो तो आफत मिटे, न हो फल तो कई तरह से मेरी जान बच जाए, तना ना हो तो काटा ना जाऊँ, टहनियाँ ना हो तो झुकना ना पड़े, रही ज़मीन की ज़रूरत तो है मुझे नहीं बीज को पड़ती है, और अगर इन सब की जड़ ही मिट जाए तो कितना अच्छा हो। जब तुम्हें कुछ नहीं चाहिए तो फिर तुम पेड़ कैसे हो सकते हो? हम तुम्हें एक आज़ाद पेड़ बनाना चाहते हैं। बने रहने के लिए तुम्हें अपने में से कुछ तो चुनना ही पड़ेगा। आप मुझे कुछ दे रहे हैं या मुझसे कुछ ले रहे हैं? पेड़ ने कहा, या मैं बिल्कुल नहीं जानता, फिर भी अगर आप वैसा कर दें तो फिर मैं हर तरह से एक आज़ाद पेड़ हो जाऊंगा। तब मैं हमेशा उन उम्र चीज़ों में रहूँगा, सॉरी अमर चीज़ों में रहूँगा जो कभी पैदा नहीं होंगी, और तब मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, कम से कम मैं मौसमों के मोहताज तो नहीं रहूँगा। तो इस प्रकार से ये पूरी कविता है। इसका स्क्रीनशॉट आप लेते चलें, मैं इसको स्क्रॉल करती जा रही हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट लेते चलेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ से ये पंक्ति ली गई है जब आपके एग्ज़ाम में ये कविता आएगी। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो साथ-साथ एक लाइक तो बनता है, और मेरे पास दो लाइक आ भी चुके हैं। चार स्टूडेंट जुड़े थे, दो स्टूडेंट जा चुके हैं। जिन्होंने देखी है उनको बेनिफिट्स होगा, जिन्होंने नहीं देखी है ये अपलोड नहीं होगी वीडियो। तो आप लोग जितने जुड़ेंगे उतने ही लोग इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। तो बने रहना है हिंदी मिरर के साथ। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं की है तो कर दीजिए, क्योंकि जब आप बेल का बेल आइकन हिट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, तभी आप हमसे जुड़ पाएंगे। और ऐसे ही लाइव क्लासेस में अब आपकी क्लासेस चलेंगी। अभी कल मैं BA first year, second year, third year का जो है हिस्ट्री का जो है आपका क्वेश्चन बैंक अपलोड करूँगी, वो भी मैं लाइव क्लास में ही अपलोड करूँगी। तो जो लाइव क्लास में जुड़ेंगे वही उसका बेनिफिट उठा पाएंगे। आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है जो स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़ चुके हैं, और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और यहीं पर अपनी क्वेरी भी कमेंट बॉक्स में आप सेंड कीजिए। तो बने रहना हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो के लिए।